चलिए सब्सक्राइब लेट जोइनिंग का नहीं है लेट नहीं क्योंकि एप्लिकेशन सर्वर में आरर आया तो मैं यहां पर खाली था तो मैंने रिकॉर्ड तो कर लिया एक कुश्चन वाकि दूसरे कुश्चन से आप जोइन हो गए हो और कोई फरक नहीं पड़ेगा आपक सा टाइम लेके इंस्टेंट मिल जाएगा आपको जो हमने करा है ठीक है कोई आपको नुकसान नहीं होने वाला इसको मैंने रिकॉर्ड कर लिया है चलिए एक कुश्चन आपकी किताब का है इलिस्टेशन नमबर टू और यह कुश्चन जो लिया गया है यह जी आर मोंगा क और सी डिपार्टमेंट है कहा गया परचेज इसने एक हजार यूनिट किये इसने दस हजार इसने दो बीस हजार इसने मुद्दे की बात है यह यूनिट है नौट रुपीज तो मैं पहले तीनो डिपार्टमेंट बना लेता हूँ तो बड़ा च्छोटा सा कुश्चन होग लेकिन भूख के तो सारे कुशन करा नहीं है दो तीन चार चलिए ए है, भी है और सी और टोटल ठीक है ए, बी और सी और टोटल करेक्ट चलिए अब सवाल को हम अच्छे से पढ़ेंगे और सॉल्व करते जाएंगे कहता है कि सेल्स एन यूनिट तो ये भी सेल्स यूनिट में है और सेलिंग प्राइस दे दिया आपको तो मैं यहां सेल्स तो बड़े आसानी से लिख सकता हूँ है ना सेल्स तो लिख सकता हूँ वाई सेल्स तो सेल्स कैसे निकालेंगे 10,400 को हम 21 से multiply कर देंगे 10,400 को 21 से multiply कर देंगे That is आ जाएगा 21 84,000 इसके बाद 19,600 को किस से multiply कर देंगे सर 22 से आ गया 43,000 1200 उसके बाद 30,600 को किस से multiply करें 24 से 7,44,000 सारी 7,34,000 7,34,400 प्लस 43,12 218,400 तो यह आ गया 13,84,000 आगे कहता है सवाल में stock at the end अब सर यह भी क्या है हमारा सर यह भी बड़ी समस्तिया है यह भी किस में दे रखा है यूनिट में अब आप मुझे बताईए closing stock जो होता है closing stock जो होता है सर डेप्रिशेशन का revolution नहीं कराया है कि आपने नहीं करा दिया है आप एक पर देखना live class में कराया है मैं आज सारा content ने range करा देता हूँ ठीक है ना revolution वाला specially question किया था full concept के साथ देखे closing stock आप मुझे एक अभी इस पर ध्यान दीजिए आपके जितने भी doubt होंगे आप का hand raise करीए का मैं सभी का answer दूँ आपका तो closing stock मान लेते हैं एक गुड्स है 10 रुपय का मैं 12 रुपय में बेच देता हूँ और यह समान मेरा बिका ही नहीं तो मैं closing stock में जो दिखाऊंगा वो कितने रुपय का दिखाऊंगा मैं 10 रुपय का दिखाऊंगा यह 12 रुपय का दिखाऊंगा तो जवाब है 10 रुपय का क्योंकि AS2 accounting standard 2 कहता है market price यानि जितने का बेचते हो और जितने का खरीदा है दोनों में से कौन सा लेना है value में कम वाला final account में करा था न whichever is lower तो वो लेके चलना है आपको समझ रहे बात को तो अब हमारा जो closing stock है वो closing stock यहाँ पे मेरे वाले सवाल में आप बताओ closing stock का unit दे रखा है तो मैं इसका rate कौन से वाला लूगा purchase वाला rate लूगा या sale वाला rate लूगा purchase वाला लेंगे वास की बात है क्योंकि sell वाला üzबेस है हमेशा क्या होगा ज्यादा और purchase वाला क्या होगा अब हमें closing stock का हर किसी का क्या इसका भी rate निकालना पड़ेंगा यानि हमें purchase का unit का rate पता चल जाए तो हमारी बात बन जाएगी ठीक है इसने कहा दिया भाईया मैंने total purchase इतने का किया है तो purchase unit निकालना तो मुश्किल हो गया इसने बोला कि जितना भी purchase किया है ना आपने मैं यहाँ पर लिख देता हूँ to purchase इसने कहा जितना भी purchase किया है ना वो 959 का है तो लेकिन हमें तो हर department का अलग-अलग rate से खरीदा होगा न पर्चेज क्योंकि हर department का अलग-अलग rate sale का भी है तो ऐसे situation में नीचे क्या कहता है you are required to prepare departmental trading और one shika limited assume that the percentage of gross profit trend over ratio same in each cases कहता है जो GP निकलेगा ना profit हर case में same रहेगा तो हम एक काम कर लेते है profit का ratio निकल लेते है जिससे बात बन सकता है सर profit का ratio निकलने से कैसे बात बन सकता है वो देखते है profit का ratio क्या होता है GP का ratio निकलता है हमारा क्या GP ratio निकलता कैसे हमारा अगर हमें क्या पता चल जाए सर अगर हमें पता चल जाए profit और उसको divide किस से कर दे सर सेल से और गुणा किस से कर दे 100 से तो एक percentage पता चलता है यह अपने बारवी क्लास में भी पढ़ा हुआ है GP ratio ठीक है ना अब सर हमें profit कैसे पता चलेगा profit बताने का तरीका होता है कि सर अगर आपको पता चल जाए sales और sales में से अगर अब minus कर दो purchase यान लाख 84,000 है और purchase value जो है हमारे पास 959 है it means मुझे profit यहां से पता चल जाएगा और 13,84,000 और 959 तो 42,500 कितने आगे हमारे 4,25,000 तो मैं यहां लिख लेता हूं कि सर मैंने profit जो कमाया ना वो 4,25,000 कमाया और जो मेरा sales था that is हमारा था 13,84,000 अब देखते हैं 4,25,000 और divided by 13,84,000 और into में 100 करते हैं अगर हम 13,84,000 4,25,000 divided by 13,84,000 divided में तो यह एप्रोक्स आ रहा है हमारा 30% हमने profit एक पर चेक कर लिजेगा कहीं गलत निकाल दिया तो दिक्कत हो जाएगा 13,84,000 माइनस 9,59 नहीं है न ना ना इन 59, 4,25 दिवाइड़ बाइड़ बाइड़ आ हाँ सारा नहीं बेचा है तो अगर सारा इसमें से जो भी है closing stock तो हटाएंगा ना तो हमारा selling value तो यह है ना प्रोक्स आप कहा रहे हैं सर सारा unit नहीं बेचा है unit नहीं बेचा लेकिन हमारे पास sales तो यह closing unit कितना पड़ा हमारे पास यह क्या है हमारे पास लेकिन अगर GP ratio हम निकालते हैं अब हमारा purchase कितने unit किये थे हमने अब देखिए ध्यान देजिए purchase कितने unit किये थे 10,000 और हमारा एक चीज और निकालना है यहां पर opening stock का भी unit निकाल देता हूँ confusion ना हो मैं इसको और थोड़ा detail में लेके चलता हूँ वह वाला तो सही कर रहा है उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है ऐसा मत सोचिएगा हमारा basically क्या होता है sales is equal to sales is equal to मैं unit की बात कर रहा हूँ आपसे sales is equal to sales unit की बात कर रहा हूँ opening stock का unit plus purchase का unit minus closing stock का unit तो sales कितने unit है पहले वाले का 10,400 ए डिपार्टमेंट का और हमारा opening stock क्या है x है purchase कितना है 10,000 है closing stock कितना है 800 है तो अगर इसको solve करें तो क्या x की value निकाल पाएंगे हम अगर हम minus कर दें इसमें से 9200 यानि सर 10,400 और minus में 9200 तो क्या आया बताओ वाई calculator हाथ में रखा करो न क्या 10,400 minus में इसका मतलब सर 1200 जो रहा होगा that is opening stock रहा होगा ठीक है ए डिपार्टमेंट का यानि सर बी डिपार्टमेंट का भी कुछ न कुछ opening stock होगा तो बी डिपार्टमेंट का ultimately हम क्या कर रहे है अगर मैं इस formula को solve करूँ तो opening stock इधर minus में आ जाएगा और यह किधर चला जाएगा minus में तो minus या फिर ऐसे ही कर लेते हैं बी का भी बताओ बी का क्या आएगा opening stock हमें पता नहीं x plus में परचेस कितना है बी डिपार्टमेंट बीज और यहां आ जाएगा उननिस छे सो और closing stock कितना है बारा सो तो बीस हजार माइनस में बारा सो और माइनस उननिस छे सो यह आठ सो आ गया कितने आ गया आठ सो यह बी डिपार्टमेंट हो गया चिंता मत करिए जब तक यह समझ में नहीं आएगा न हम इस पर आगे बढ़ने वाले हैं नहीं सवाल में ए हो गया यह कौन हो गया बी ऐसा ही किस पर निकाल लेंगे हम सी पर तो सी पर अगर निकालते हैं हम तो सी का हमारा कितना है सरसील तीस अजार खेसो इस एकल टू एकस प्लस में तीस अजार माइनस में चौदा सो तीस छेस सो माइनस में तीस अजार माइनस चौदा सो आठ सो आ गया यह भी यह भी आठ सो आ गया है ना चेक करते जाएए का यह भी कितना आ गया सर आठ सो आ गया मैं यहां पर अभी कुछ भी नहीं लिख रहा सबसे पहले मैं इसको भी मिटा दे ये वाला तो चलो इसको भी मिटा देते हैं ठीक है हमने क्या करा सबका opening stock का unit निकाल दिया इसका opening stock है इसका opening stock है इसका opening stock है closing stock का unit given है तो हमें ये पता करना है कि भीया हमने बीचा तो है कुछ और बेचने का unit week even है हमें opening stock का क्या अगर हमें purchase कितने का current rate पता चल गया तो सारी बाते हमें one by one पता चल जाएगा तो सबसे पहले हम अगर देखा जाए तो कहता है कि जो हमारा percentage है turnover का turnover का percentage कितना है वो total मिला के देखा जाए तो same है क्या मैं एक बार फिर से इसको कर दूबार अगर confusion हो रहे तो किसका कितने है दो हजार है चलिए ठीक है पहले यहां तक पहले आप सबसे पहले आप यह हमें निकालना है GP मैं दुबारा मिटा के करूँगा चिंता मत पर मैं पूरा मिटा के fresh कर दूँगा ताकि concept तो समझ में at least हमें क्या निकालना है और GP के लिए क्या चाहिए opening stock चाहिए purchase चाहिए अगर को direct expense है तो वो लिख देंगे सवाल में कहीं भी direct expense नहीं है और sales और closing stock ज जब तक आपको समझ में नहीं आएगा ना हम question पर आगे नहीं बढ़ेंगे क्योंकि basic concept अगर आपका strong होगा ना तो exam के सवाल आप कर पाएंगे चलिए मैं ये चीज़े नहीं मिटा रहा अब सवाल सामने है परचेज मैंने परचेज लिख लिख लिया लेकिन amount नहीं fill कर पा रहा हूँ मैं यहाँ पर क्योंकि मुझे हर unit का rate नहीं पता लेकिन सवाल में total purchase जरूर दे रहा है तो total purchase के जगह पर मैंने total column में लिख दिया पहले यहाँ पर कोई doubt इसके बाद sale में हमें हर department का unit का rate पता है तो सब को multiply करके हम sales निकाल पा रहे हैं तो मैंने सब को multiply करके sale कर लिया और यह भी total हो गया यहाँ तक clear है अब closing stock के लिए इन्होंने unit दे दिया तो मुझे अगर purchase का rate पता चल जाए तो इन सब को multiply करके मैं closing भी निकाल लूँगा opening भी यानि यह question जो फसा हुआ है सिर्फ एक की वज़े से फसा हुआ है कि हमने जो समान खरीद रहे हैं उसका rate क्या है अगर उसका rate पता चल जाए तो purchase भी निकल जाएगा opening stock का भी वही rate रहा होगा और closing stock का भी वही rate रहा होगा फिर तो GP आराम से find कर सकते हैं इसने कहा कि जो भी purchase का होगा वो GP ratio पे depend करेगा यानि अगर selling price आपका 20 है और GP ratio मान लेतने 30 निकल गया तो इसका 30% कितना होगा 6 तो मैं ऐसे purchase का rate निकाल पाऊंगा मेरा ये उद्देश्य है यहाँ पे पहले ये समझी आप यानि आपको मान लो selling price दे दिया के 20 रुपे है और आपको GP पता चल गया के 30% है तो आप तो समझ गए जी के 20 का बेच रहे हैं और इस पे profit 30% कमा रहे हैं तो 30% इसका कितना होता है छे तो इसका मतलब हमने खरीदा कितने का होगा 14 तो हम कैसे purchase का value निकालेंगे ये समझ पा रहे हैं यानि सर हमें GP ratio चाहिए और GP ratio का formula क्या होता है जी पी आर होता है हमारा profit divided by sales into में 100 तर लेकिन profit का formula क्या होता है profit is equal to sales minus में COGS कहलो आप cost of ये आपने बारवी class में ratio में पढ़ा हुआ है और हलाकि यह होता है या तो आप purchase बोल लो या COGS बोल लो अब sales value हमें पता है total क्योंकि हम हर किसी का GP ratio नहीं निकालेंगे बोला आप combine करके निकाल लिए और सबका GP ratio क्या रहेगा सेम रहेगा सवाल नहीं ये बोल दिया है तो हमें sales पता है अब COGS निकालना है अब COGS में हमें आपको पता है कि total purchase जो था वो कितना था हमारा 9000 था आप जैसे कि अभी कुछ contract एक है सर इनका sale value निकाल लो तो मैं एक काम करता हूं मैं एक काम करता हूं कि मैं न ये जितने unit purchase है यानि इसी का purchase का ये price होगा इसी का purchase का ये price होगा इसी का purchase का ये price होगा इन तीनों का purchase हैं सेम मैं sales का value निकालता हूं चलिए तो sales का A का, B का और C का तो sales मान लेते हैं 10-10,000 पर या तो sales में 10,000 ही ले लेता हूँ 20,000 ही ले लेता हूँ और 30,000 ही ले लेता हूँ कि मान लो कि 10,000 युनिट को क्योंकि जितना unit purchase और जितने unit sales बीच का difference profit हो जाएगा तो अब इसका selling price क्या है per unit इसका 21 है, इसका 22 है और इसका 24 है तो अगर मैं इनको multiply कर दूँ तो ये क्या जाएगा हमारा 2-10 ये क्या जाएगा हमारा 4-40 ये क्या जाएगा हमारा 48-72 तो अगर मैं आपसे पूछूँ क्या आप total बता पाओगे इसका total sales बता पाओगे आप इसका दो दस यानि तेरा सफ्तर पहले जितने बच्चे लाइव है चाहे ओफ लाइन में ये बात समझो समझ रहे हो यह है यानि ये सेल्स भी उसी के अकॉर्डिंग मैंने कन्वर्ट करके लिख लिया है जितना परचेस किया है क्योंकि सेल्स का यूनिट सेम परचेस का यूनिट सेम दोनों के बीच का डिफरेंस प्रॉफिट और जिपी रेशो आराम से निकल जाएगा अगर मैं आपसे कहूँ कि मेरा जो सेल्स है वो सौ यूनिट बेचा है तीन सो रुपे का और जो परचेस है वो पचास यूनिट है 2 सो रुपे का यहाँ जिपी निकालना थोडा से गलत है क्योंकि हमें सेल्स बेचा है तीन सो यूनिट और परचेस भी किया है तीन सो यूनिट सेल्स का टोटल अमाउंट परचेस का टोटल अमाउंट अब डिफरेंस निकालेंगे तो हमारा actual GP निकल पाएगा, ठीक है, तो इसलिए मैंने यहां पर चलो यह कर लिया, पहले यहां तक बताओ कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है यहां तक, अब बड़ी सीधी सी बात है, total purchase भी पता है हमें, purchase total 5, 9, sorry कितना है purchase total, तो मैं इसको थोड़ा और साफ साफ यहां न लिखके, मैं यहां पर total sale लिख देता हूँ, total sale कितने हैं, 13,00,000 क्या रहा था यह, 70,000, 13,00,000, और जो मैं पहले यह ले रहा था न, 13,84 यह total था, उसको मैंने change कर दिया, उसको भूल जाए, यह मैं दुबारा कर रहा था, ठीक है, purchase जो है, कितना है, 9,50, तो अब आप GP बता दीजिए, चार लाग, अब sales में formula लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते हैं, लगा सकते हैं, 4,00,000, divided by, कितने, 13,00,000, इंटू में, 30%, मैंने example में 30% ही लिया था, 30% है, अब you know very well, कि sir, यह जो selling price है, इसमें 30% का मुनाफ़ा जुड़ा हुआ है, इसमें भी 30% का मुनाफ़ा जुड़ा हुआ है इसमें भी 30% का मुनाफ़ा जुड़ा हुआ है हर किसी में तो हम क्या कर सकते हैं सर जिस जिसमें 30% का मुनाफ़ा जुड़ा हुआ है इसको हम आराम से selling price निकाल सकते हैं कैसे इसमें से minus कर देंगे अगर हम 30% 30% तो 22 का 30% तो ये 15 रुपए 40 पैसे यहाँ पे भी माइनस कर दे 30% तो 24 का 30% 16 रुपए 80 पैसे अब मेरा काम असान हो गया अब मैं क्या यहाँ पे परचेज के वेल्यू जो भी होगा यूनिट को हर बार मल्टिप्लाई कर दूँगा उसके परचेज के यूनिट के इसाब से तो यूनिट 1 का ओपनिंग स्टॉक अभी ओपनिंग स्टॉक हमने निकाला नहीं है अब ओपनिंग स्टॉक भी निकालना पड़ेगा ओपनिंग स्टॉक नेक्स पे निकाल ले ओपनिंग स्टॉक चलिए, हमारा होता क्या है, sales unit sales unit, जो sales होगा, वो opening stock plus में, purchase minus में closing stock होता है, यह unit के terms में चल रहा है, ठीक है अब sir, अगर हमें opening चाहिए, तो इसको इधर कर देंगे तो opening stock is equal to, यह minus में हो जाएगा इधर जाएगा तो, समझ रहे हो, ठीक है और इधर sales हो जाएगा minus का, और इसमें से क्या रहेगा, plus purchase, minus closing stock यही रहेगा, मैं proper, देखो, कुछ बच्चे हैं, जिनको समझ में, मतलब कि, अगर देखा जाए, तो जिन्होंने पहले पढ़ा ही नहीं है, तो उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, कि इसको उठाके ले जाएंगे, इधर plus का symbol होता है, तो इधर minus का, इसको उठाके ले जाएंगे, plus का symbol होता है, minus का, ultimately minus से minus हम cut कर सकते हैं, finally देखा जाए, तो minus से minus cut करके लिख सकते हैं, अभी फिलाल मैं, opening stock की value निकालू, तो वो minus से minus क्या हो जाएगा, यह cancel कर दिया, ठीक है, वो पूरा cancel हो जाएगा, यानि क्या हो जाएगा, sales, रुकिए, एक मिंट, इसका जो formula जो निकल के आएगा, वो निकल के आएगा, sales, इसको पूरे को solve करेंगे, minus, यह बनेगा, ठीक है न, sales में से, जो भी है, यह minus कर दो, क्या बच जाएगा, आपके, opening stock, यही बनने वाला है, तो मैं, opening stock निकाल लेता हूँ, किसका, department A, department B, department C, sir, opening stock निकालने के लिए, department A का, क्या करेंगे हम, department A का, मैंने यह चीज़े उपर नहीं लिखना चाहिए, यह department A, department A का देख लेते हैं, हमारा opening stock is equal to, sales क्या है department का, साइद 10,400, 10,400, minus, purchase क्या है, purchase क्या है, 10, और minus, closing stock क्या है, 800, तो 10,400, 10,400, minus 10,000, minus 600, कितने बचे हैं, minus 10,000, minus 800, यह 400 बच रहे हैं तो, अच्छा, plus हो जाएगा, यह, प्लास क्यों होगा, आप गर्पट तो नहीं करा हैं, bracket बाहर करते हैं, यह ब्रेकेट अठा देते हैं, इसका राइट फॉर्मूला बना लेते हैं, यह बना दिया मैंने, ठीक है, sales plus, closing कितने थे, minus, तो, A का आगया, बारा सो, सेम B का निकाल ले, opening stop, सर B का कितना है, बताते जाएए आपके पास book है, 90, plus, closing, closing, बारा सो, purchase, sales, 20, 20 हाजया, क्या आया, 800 आगया, C का opening stop, sales, 3600, कितने, 3600, 3600, closing stop, minus, क्या आगया, 2000, यानि सर, हमने ये निकाल लिया, अब साइद, कुछ बच्चों को confusion होगा, इसमें थोड़ा time हमने लिया है, पहले आप मुझे clear कर दीजिए, आप सभी को clear है, जितने बच्चे live दे रहे है, सर 30% कैसे आए, मैं भी बता देता हूँ, पहले ये बताईए, ओपनिंग स्टॉक समझ में आए, clear है, बच्चे पूछ रहे हैं, सर 30% कैसे आए, इसको formula में cut किया न, इसको divide करके into, आपको visual होगा, तो ये 30% आ गया, अब ये कैसे आए, आपका सवाल होगा, तो ये यहाँ पे मैंने निकाल के दिखा दिया, सर ये कैसे आया, 1370, ये भी मैंने यहाँ पे निकाल के दिखा दिया, ये इन सभी का क्या है सर, total है, अब ये सभी कैसे आया, उपर भी multiple apply करके मैंने दिखा दिया, ठीक है, चलिए, अब आगे आजाते हैं सर, आगे, हमारा opening stock का unit पता चल गया, opening stock पहले का है 1200, तो पहले का कोई बच्चा बताएगा, मैं पहले का करके दिखा दूँगा, क्यासे आएगा, पहले का आएगा सर, पहले का आएगा, 1200, पहले का आएगा, 1200, और multiply by rate, तो पहले का rate है, 14.70 पैसे, तो 1200, इंटू में 14.7, यह आगे है, 17.640, 17.640, same opening का भी पहले का, stock का भी करके दिखा देता हूँ, 10,000, इंटू में 14.70, तो 10,000, इंटू में 14.70, एक लाख, 47, ऐसा ही closing का भी करके दिखा देता हूँ, closing कितना था, आठ सो, इंटू में 14.70, तो 800, इंटू में 14.70, 11,000, 7060, clear है, अब तो समझ में आगे है, सब का बस data fill करना है, जी भी निकालना है, अब सब का data ऐसे B का कर ले, तो B का आपने बताया था, सर क्या आया है B का, B का आया है 800, तो 800 को multiply करेंगे, किस से? 800 को multiply करेंगे, 15.4, 12,300, 12,500, ठीक है, अब कर देते हैं, ऐसे इसका, 20,000, इंटू में 15.4, 3,8,000, ऐसे ही किस का कर देते हैं? C का कर देते हैं, पहले इसका भी निकाल लेते हैं, 15.4, इंटू में closing 1200, 18, 480, अब आजाते हैं, तीसरे का, C का यूनिट कितने हैं? 30,000, 30,000 इंटू में, 16.8, या आगे 5,4,000, सर्व, ऐसे ही 16.8, इंटू में, 1400, या आगे 23, और इसका आये था 2000, 2016.8, 33,000, 600, इनको प्लस कर दीजिए, 13, 13, सरी, 17, 640, प्लस में 12, 320, प्लस 33, या आ गया 63, 560, इनका टोटल यही होगा, आप चेक कर लीजिए, इनका टोटल यही होगा, इनका टोटल भी कर तो, 217, 11, 760, 18, 480, 26, 520, 53, 760, ठीक है, बाई साइड में क्या लिखेंगे, बाई साइड में, आपका टू में आएगा न, टू में जीपी आ जाएगा, जो पूछा था, तो पहले का निकाल लेते हैं, 21, 21, 21, 24, प्लस 11, 760, या गया 230, 160, या गया 230, 160, माइनस कर देंगे, 17, 640, 23, 160, माइनस 17, 640, इसमें करेक्ट का ओप्शन नहीं के रखाए, माइनस 14, यह कितना आ गया, यह लॉस आ रहे गया, 230, 160, माइनस, 314, 65, 520, ऐसे दूसरे का, 73, यह सी का निकाल रहा हूँ, 75, 7, 9, 2, 0, 75, 7, 9, 20, कोई बच्चा B का भी निकाल ले, फटा फट हो जाएगा, बच्चे जो लाइव में फटा फट मुझे B का बता दे, मैं C का निकाल रहा हूँ, 600, यह आ गया 220, चेक करिएगा 220, 320, 320, C का यह है, ठीक है, 123, इसका बताईए, 43, 1200, अभी तक टोटल नहीं कर पाए, भाई कल के क्लास में आफ्लाइन वालों के बच्चे के पास मुझे कैल्कूलेटर दिखना चाहिए, माइनस, यह क्या आ रहा है, आप इसका टोटल कर दो, कितना अगे है टोटल, जी भी बताओ टोटल, इनका भी तोटल करके आप लिख लोगे, चौदास हैंतेस, अब एक चीज़ ध्यान दीजिए अब ठीक है, सर ध्यान देने आली बात क्या है, पहली यहां तक सब को समझ में आ गए एक दम अच्छे से, किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत है बता दीजिए, बता भी यह था बच्चों ने, अंजली ने बता दिया था, रिया ने भी बता दिया था, जी पी भी बता दिया, एक उनक्तिस तीनसो साथ, ठीक है, चलिए यहां तक किसी का डाउट है, जो बच्चे लाइव ग्लास में सा रहे हैं, वो बता दे फटा फट यहां तक डाउट तो फिर हम आगी का डिस्कुशन करें। सुषय को लाइब हैं, रुलैट शोला हैं, MANDALए पलास में सबड़ हैं, वो रियो कली का दो को जनक्तिसा के लाइब तक लेगां, झालने छेतशने,